अपने जन्म तिथि से कैसे बनाएं अपनी कुंडली और समझें कि आखिर वो कुंडली आपसे क्या कह रही है। और इस वीडियो को देखने के बाद आप बहुत आसानी से अपनी कुंडली भी बनाना सीखेंगे और उसको इंटरप्रेट कैसे करें, आखिर कुंडली कह क्या रही है। जुड़े रहिए। Hi everyone, this is Jaya Karamchandani, welcome to the channel. और आज आपसे बात कर रही हूँ कि अगर आपको अपनी बर्थ डेट पता है और आप जानना चाहते हैं कि भाई इन अंकों का मतलब क्या है, तो जल्दी से बनाते हैं आपके साथ आप ही के अंकों की कुंडली। अब क्या करें, जैसे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये एक टेम्पलेट है। मान लें ये एक लॉजिकल अप्रोच है जिससे कि ट्रेडिशनली न्यूमरोलॉजिस्ट बहुत अच्छे से एनालाइज कर पाते हैं और इंटरप्रेट करने के बाद एक डेटा कलेक्ट करते हैं जो ये पता चलता है what exactly is happening in your life and what kind of a personality you are और what the numbers are talking about you. अंक क्या कहते हैं, आपका व्यक्तित्व कैसा है और भी बहुत सारे गहरे राज। अब ये टेम्पलेट या ये टिक टैक टो और ये ग्रिड, इसे लोग LOSHU GRID भी कहते हैं, लेकिन सिंपल तरीके से समझिए करना क्या है। जैसे कि आप देख रहे हैं ग्रिड में नाइन बॉक्सेस हैं, सबसे नीचे लिखा है एट वन सिक्स, फिर उसके बाद आप आइए थ्री फाइव सेवन, फिर लिखा है फोर नाइन टू सबसे ऊपर की रो में। अब एग्जाम्पल लेते हैं वो व्यक्ति जिसका जन्म हुआ है एट्थ मार्च 1971, आठ मार्च 1971। numerology में आपका हर अंक इंपॉर्टेंट है। अब इस व्यक्ति की पूरी की पूरी जन्मतिथि को जब आप जोड़ते हैं eight plus three plus one nine seven one, double digit के जो अंक आएंगे उनको जोड़ने से जो सिंगल नंबर आएगा वो है नंबर टू। तो यानी कि अब आपके पास नंबर हैं आठ तीन एक नौ सात एक एंड नंबर टू। अब जो आपने ये टेम्पलेट या ग्रिड क्रिएट करी है, जो जो नंबर आपके पास आए हैं उस नंबर को आप क्रॉस करते जाइए। अब जैसे आठ आया है तो अब आठ को क्रॉस करिए, तीन आया है क्योंकि मार्च का महीना है नंबर थर्ड, सो तीन को क्रॉस करिए। फिर आया है एक, बल्कि एक दो बार ही आया है नाइनटीन सेवेंटी वन, तो नंबर वन को आप क्रॉस आउट कर दीजिए। नंबर नाइन क्रॉस आउट करिए, सेवन क्रॉस आउट करा और जोड़ने से आया था नंबर टू, तो आप उसको क्रॉस आउट कर दीजिए। यानी कि ये सारे अंक आपके जीवन में हैं, ईश्वर ने दिए हैं। जो अंक नहीं आया है, अब देखिए पूरा का पूरा सेंटर डायगनली फोर फाइव सिक्स missing है। जो अंक नहीं आया उसे कहते हैं मिसिंग और जो अंक आ गया उसे कहते हैं वो आपके पास है। ये बनके तैयार हो गई आपकी जन्म कुंडली। Good job.
अब जल्दी से अपनी कुंडली क्रिएट करें और देखें आपके पास जो अंक हैं उनको लिखते जाएं। अब हो सकता है आपका जन्म 8 की जगह 17 को हुआ होता, तो आप 17 को वन प्लस सेवन को जोड़ने से आया 8, तो फिर वो भी आप लेंगे। कहने का मतलब डबल डिजिट है आपका बर्थ डेट, तो हर अंक जो आया है उसे क्रॉस आउट करेंगे, उस डबल डिजिट को जोड़ने से जो आया है वो भी क्रॉस आउट करेंगे। ऑलराइट, अब जो अंक आए हैं वो आपकी गिफ्ट्स हैं, जो नहीं हैं ईश्वर के मन में दो ही ख्याल थे, उसकी आपको ज़रूरत नहीं है और या उसको हासिल करने में आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। मैंने अपने अनुभव से देखा है कर्मों के अनुसार ही अंक जीवन में आते हैं। जो नहीं आए हैं वो एक समय पर आएंगे, लेकिन जो आए हैं उनको आपको सही यूज़ करना है और अगर उसको यूज़ करने की कला आ गई तो बन गए आप मास्टर, और या आप एक नए और एक यूनिक मार्क ज़करबर्ग या जेफ बेजोस या यूं कहूँ अपने ही मेहनत से एक नया आयाम कायम करने वाले एक अनदर अमेजिंग एंटरप्रेन्योर। प्रॉब्लम ये होती है, डरने की ज़रूरत नहीं है, क्या मतलब है उसको यूज़ कैसे करें। ऑलराइट, तो अब आपने जो कुंडली बनाई अंकों से, इस उदाहरण में एट्थ मार्च 1971, तो इस व्यक्ति के पास 4 5 6 नहीं है। अब इस टेम्पलेट में, इस कुंडली में 4 और 3 बताता है कि आपकी वेल्थ, आपकी सेविंग्स कैसी हैं। ऊपर का रो 492 बताता है कि इस व्यक्ति की बौद्धिक क्षमता कितनी है, मेंटल स्ट्रेंथ कितनी है। सेंटर का रो 357 बताता है कि इमोशनल है, स्पिरिचुअल है, दिल से सोचता है, भावुक कितना है। नीचे का रो 816 बताता है कि मेहनत कितनी करता है। क्या ये व्यक्ति अपने जीवन में शारीरिक श्रम ज़्यादा करेगा या मानसिक श्रम ज़्यादा करेगा या क्रिएटिव इंडस्ट्री। अब जो ऊपर का रो है 492 वो ये बताता है मेंटल स्ट्रेंथ। आमतौर पर अगर ये पूरा रो कंप्लीट होता है, मैंने देखा है ये लोग मेंटली बहुत स्मार्ट होते हैं और उनका करियर भी ऐसा होता है जिसमें उन्हें अपनी मेंटल स्ट्रेंथ और कॉन्फिडेंस का ज़्यादा यूज़ करना पड़ता है। जिनका सेंटर का रो आ जाता है 357, मैंने देखा है वो क्रिएटिव इंडस्ट्रीज़ में होते हैं या कोचिंग, गाइडेंस, मेंटरिंग इंडस्ट्री में होते हैं, वो जिसमें ज्ञान या क्रिएटिविटी का यूज़ ज़्यादा होता है। नीचे का रो 816 जिसकी बर्थ डेट में आ जाता है, मैंने देखा है उनको जीवन में बहुत मेहनत करनी पड़ती है। अब वो हो सकता है उनका जो काम हो वो शारीरिक श्रम से जुड़ा हो, और अगर वो करियर में नहीं है तो उनकी गृहस्थी में, लाइफ में उन्होंने आजीवन बहुत मेहनत करी है। आप बताइए क्या है। अब ये तो आपकी कुंडली के रोज़ की बात हुई।
इसके अलावा 438 ये कहता है कि व्यक्ति के पास से क्या लेके आया। सेंटर बताता है वर्तमान में उसे क्या हासिल होगा, कितनी मेहनत करेगा, यानी सेंटर के 9 5 1 बताते हैं। और अलग-अलग व्यक्तियों की सोच अलग-अलग है, वो कहते हैं कि इस ग्रिड को कैसे इंटरप्रेट करें। अब आपको मैं लॉजिकल अप्रोच बता रही हूँ, क्योंकि कहते हैं ना समय के साथ जो नहीं बदला उसे समय बदल देता है। आखिर की जो रो है 2 7 एंड 6, ये बताती है कि अपनी मेहनत से वो अपने लिए एक नया आयाम कैसे खड़ा करेगा, उसकी लाइफ में उसे वो अपॉर्चुनिटीज़ कैसे मिलेंगी। लेकिन सिंपल तरीके से नंबर 4 और 3 ये आपकी मेहनत और वेल्थ और सेविंग्स को बताता है। 9 उसके जोश और जुनून को बताता है, उसके जीवन में उसे नेम फेम रिकग्निशन कितनी मिलेगी। नंबर 2 बताता है कि उसकी अपनी रिलेशनशिप्स, उसकी अपनी इमोशनल्स को वो कम्युनिकेट कैसा करता है। नंबर 5 बताता है कि उसकी लाइफ में सपोर्ट उसका कैसा है, क्या कोई है जो उसे सपोर्ट करता है या नहीं करता है। अगर अंक 5 आया है सपोर्ट मिलता है, नहीं आया है तो सपोर्ट मिलने में दिक्कत है। इसका मतलब ये नहीं है कि अगर अंक 5 नहीं आया तो इस व्यक्ति के जीवन में उसको सपोर्ट ही नहीं मिलती। एक कि इस व्यक्ति में एक जोश है, एम्बिशन है, कॉन्फिडेंस है। 8 बहुत मेहनती है, स्ट्रगल रहा है। 6 कि एक भूख है कि जीवन में लग्जरी मिले और डिवाइन सपोर्ट है जो उसे जीवन में उसकी जो ज़रूरतें हैं उसे कहीं ज़्यादा मिलता है। 7, यहाँ 7 और 6 को एक साथ भी इंटरप्रेट किया जाता है एज अ सपोर्ट, एक साथ इंटरप्रेट किया जाता है इसे एक रिसोर्स के तौर पर भी। ओवरऑल जब आप अपनी जन्म कुंडली बनाएं क्विकली पहली चीज़ ये देखें नंबर्स को जो आए हैं उन सबको क्रॉस आउट करिए। अब हो सकता है कोई नंबर बहुत बार रिपीट हुआ हो, डज नॉट मैटर, आप 3 बार या 4 बार क्रॉस आउट करेंगे, जो आ गया सो आ गया, जो नहीं आया उनसे जुड़े हुए क्षेत्रों में आपको मेहनत करनी है। अब अगर इस एग्जाम्पल में 4 5 6 नहीं आया तो यानी 4 आपकी सेविंग्स का है, इस व्यक्ति को सेविंग्स में दिक्कत आती होगी। 5 नहीं आया यानी इस व्यक्ति को सही समय पर सही सपोर्ट नहीं मिलता। 6 यानी इसकी लाइफ में ये मेहनत जो उतनी करता है उसके मुकाबले उसको धन नहीं मिलता और उसकी लाइफ में वो लग्जरी और कंफर्ट्स नहीं है या कम है। है ना सरल इंटरप्रेट करना। अब आप जल्दी से अपनी कुंडली बनाएं और देखें कौन सा अंक आया है, कौन सा अंक नहीं आया है। और इन अंकों का ही खेल है, किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि आपसे बेहतर आपकी आप बीती कोई नहीं जानता। जल्दी से क्रिएट करें अपनी कुंडली और मुझे बताएं जो अंक आया है क्या वो आपकी उसमें महारत हासिल है, क्या आप क्रिएटिव हैं अगर 2 आया है।
जो नहीं आया है क्या उसके लिए आपको आजीवन मेहनत बहुत करनी पड़ी? यहाँ एक एक्सेप्शन, इस एग्जाम्पल में 4 5 6 नहीं आया, लेकिन जब इस व्यक्ति की उम्र 50 की होगी तो 5 प्लस 0 जोड़ने से 5 आ जाएगा, तो वो साल इसके लिए उसको सपोर्ट इजीली मिलेगी। जिस साल इसकी उम्र 4 हो जाएगी यानी 22 साल का होगा या 40 का, तो उस साल इसकी सेविंग्स नंबर 4 आने से बढ़ जाएगी। जब इसकी उम्र 24 की होगी या 60 की होगी या 33 की होगी या 51 की होगी तो जोड़ने से आया 6, तो उस साल उसकी कुंडली में 6 आ जाएगा। यानी जो अंक नहीं आए हैं, जब जब आपकी उम्र का अंक जोड़ने से वो अंक आ जाते हैं तब तब आपको वो सपोर्ट उस दौरान आसानी से मिलती है। मुझे ज़रूर बताएं कि अंकों का ये खेल, अंकों से कुंडली बनाने का ये वीडियो आज आपको कैसे लगा। मिलती हूँ आपसे, टेक केयर।